दोस्तो आपका गोल time bound होना चाहिए यानि for example मुझे 5 kg कम करना है तो मुझे time decide करना होगा कि within a week, within a month और within a year जब मैं time दूँगा तो मुझे अपना deadline पता होगा और मैं अपने goal को हासिल करने के लिए बहुत मैनत करूँगा बिना timeline के आपका goal हासिल नहीं हो सकता